हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सभी लोग, welcome back to the another game play video. तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं ark survival evolve. And guys ये हमारा ark Survival Evolved का I think 20वां एपिसोड होगा। तो गाइस जैसे कि हमने अपने ark Survival Evolved के पिछले एपिसोड में अपने के लिए पाचे को टेम करा था, तो लिटरली गाइस ये क्रिएचर मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। एंड मेरे को गाइस लिटरली इसके बारे में कुछ पता नहीं है इसका यूज़ क्या होगा। एंड गाइस यहाँ पे मैंने अपने के लिए एक और मिले वेपन बनाया है जो कि गाइस हमारा ओनली फाइबर कलेक्ट करने के काम आता है, जो कि गाइस मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। तो गाइस आप लोगों को पता होगा कि पहले हम अपने हाथ से फाइबर कलेक्ट करते थे एंड थोड़ा सा फाइबर कलेक्ट करने में लिटरली गाइस हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता था। एंड गाइस यहाँ पे आप इस मिले वेपन को देख सकते हो कि कितना ज़्यादा फाइबर कलेक्ट कर रहा है। तो गाइज़ आज की वीडियो में मैंने सोचा यार चलो क्यों ना अपने के लिए फार्मिंग करते हैं, क्योंकि गाइज़ मेरे को स्टिमुलेंट एंड बग रिप्लिकेंट बनाने के लिए कुछ रेयर फ्रूट्स चाहिए होंगे, जिसके लिए मेरे को गाइज़ फार्मिंग करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे गाइज़ मैंने अपने के लिए फार्मिंग प्लॉट्स तो क्राफ्ट कर दिए थे, पर गाइज़ यहाँ पे मेरे को फर्टिलाइज़र चाहिए था। एंड यहाँ पे मेरे को गाइज़ लिटरली कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि फर्टिलाइज़र कैसे बनाएं। तो गाइज़ मैंने अपने एक सब्सक्राइबर भाई से पूछा यार मेरे को फार्मिंग करनी है एंड सब फर्टिलाइज़र बनाने के लिए मेरे को कौन सा क्रिएचर टेम करना पड़ेगा। तो उन्होंने गाइज़ मेरे को सजेस्ट करा तुम डंक बेटल टेम करो, जो कि ईजिली टेम हो जाता है। आपको क्या करना है, हंटर केव में जाना एंड वहाँ पर देखना, आपको डेफिनेटली डंक बेटल इजीली मिल जाएगा। तो गाइस मैंने डिसाइड करा कि चलो आज की वीडियो में मैं डंक बेटल टेम करूंगा अपने के लिए। तो गाइस सबसे पहले मैं अपने के लिए फार्मिंग पॉट्स बना लेते हैं ना। तो सबसे पहले गाइस मैं इंग्रीडियंट्स में चलता हूँ एंड वहाँ पे चेक करते हैं गाइस कि मैंने ऑलरेडी अनलॉक करे हैं। तो जी हाँ गाइस यहाँ पे मैंने फार्मिंग पॉट्स ऑलरेडी अनलॉक करे हुए हैं। तो यहाँ पे गाइस मैंने दो फार्मिंग पॉट्स अपने के लिए क्राफ्टिंग में लगा लिए हैं। तो गाइस जितना भी मेरे पास एक्स्ट्रा मटेरियल होगा वो गाइस मैं अपने स्टोरेज बॉक्स में रख दूंगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारी इस वीडियो में नया है एंड जिसने भी गाइस अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ भाई लोगों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। एंड यहाँ पे गाइस हमारे बेस के ऊपर आ चुका है एक पैरासोरस, इसको मैं छोड़ने का नहीं। तो गाइस यहाँ पे मैंने अपने मिले वेपन से उसको मारा एंड उसको गाइस उसी मिले वेपन से हार्वेस्ट कर रहा था, पर गाइस वो उस मिले वेपन से हार्वेस्ट नहीं हो पाया। तो चलिए गाइस सबसे पहले तो मैं यहाँ पे अपने क्रॉप प्लॉट्स को यहाँ पे प्लेस कर देंगे। तो मेरे को गाइस यहाँ पे लेवल अप मिला, तो मैंने सोचा यार जो अपना लेवल अप है ना वो वेट का करते हैं, क्योंकि जो अभी मेरी वेट लिफ्टिंग कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो चलो गाइस सबसे पहले मैं इनको प्लेस कर देता हूँ ना, यहाँ पे प्लेस करेंगे। तो देखो गाइस अब इसमें पुट फर्टिलाइज़र पुट करना है। तो मेरे पास गाइस एक ही पोटी है, ये भी नॉर्मल पोटी है, बड़े क्रिएचर्स की नहीं है। तो I think इससे तो कुछ होगा नहीं है। यहाँ पे गाइस मैं दूसरा पॉट सर्च कर रहा था जो कि मैंने क्राफ्टिंग में लगा के रखा हुआ था। I think guys एक ही क्राफ्ट हुआ।
तो छोड़ो गाइज अब इनको छोड़ते हैं एंड अब हम डायरेक्ट चलते हैं गाइज अपना जो डंक बीटल को टेम करने के लिए। वैसे गाइज मेरे पास ऑलरेडी बॉडीज एक्स्ट्रा रखी हुई थी, तो मैंने डिसाइड करा चलो इसको डाल के देखते हैं इससे काम बनता है या नहीं बनता। गाइज वहाँ पे उससे भी काम बिल्कुल नहीं बना। अब तो गाइज मेरे को निकलना पड़ेगा यहाँ पर से डंक बीटल को टेम करने के लिए। तो गाइज डंक बीटल को टेम करने के लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए एंड हमें चाहिए स्पॉइल मीट। तो गाइज मैं अराउंड जितना भी स्पॉइल मीट मेरे पास सारा है वो मैं अपने साथ लेके चलूँगा सीधा हंटर केव में। पर गाइज यहाँ पे देखना मेरे को इतनी रेयर चीज़ मिली जो कि मेरे को गाइज जब से मैंने सोलो सीरीज स्टार्ट करी है गाइज अभी तक मेरे को वो क्रिएचर्स देखने को नहीं मिला था जो कि मिलेगा मेरे को रेड ऑप्सलिक के पास में। तो मेरा तो मन गाइज लिटरली बहुत ज़्यादा कर रहा था कि मैं इसको टेम कर लूं, पर गाइज मेरे पास अभी रिसोर्सेज है नहीं एंड इसकी सैडल जो है वो अभी बिल्कुल भी अनलॉक नहीं है। तो गाइज मैं इसको टेम भी नहीं कर सकता एंड इसको टेम करने के लिए मेरे को एटलीस्ट यार ग्रिफिन चाहिए होगा या फिर टेपिजारा। तो देख सकते हो गाइज ये रहा वो क्वार्ट्जल बोलते हैं गाइज इसको। एंड गाइज इसका मेनली यूज़ क्या है कि इसकी जो वेट लिफ्टिंग कैपेसिटी है ना गाइज वो बहुत ही ज़्यादा है एंड पूछो ही मत गाइज कितना वेट उठा सकता है। तो गाइज मैक्सिमम हम लोग यूज़ नहीं करते हैं इसका अनऑफिशियल सर्वर में। अगर आप गाइज ऑफिशियल सर्वर्स देखोगे ना तो वहाँ पे गाइज आपको हज़ार हज़ार नहीं दो दो चार सौ सौ लेवल की क्वार्जल मिलेगी एंड जो इनकी हेल्थ रहती है one thousand two thousand four thousand नहीं फाइव लाख तक की हेल्थ देखी है मैंने गाइज इनकी। तो चलिए गाइज इनको छोड़ के निकलते हैं अब सीधा हंटर केव के लिए एंड वहाँ पहुँचते पहुँचते गाइज मेरे को लिटरली काफ़ी ज़्यादा रात हो जाएगी एंड अंदर जाके तो गाइज काफ़ी ज़्यादा बूम बाम होने वाला है। तो गाइज यहाँ पे मैं ऑलमोस्ट हंटर केव के पास पहुँच चुका हूँ। तो गाइज यहाँ पे मेरे को अभी हंटर केव ढूंढनी पड़ेगी। तो यहाँ पे गाइज आप देख सकते हो कितनी रात हो गई है। बस मेरे को गाइज रास्ता मिल जाए अपनी हंटर केव का, क्योंकि मेरे तो फाइनली गाइज यहाँ पे मेरे को रास्ता भी मिल चुका है हंटर केव का। एंड चलिए गाइज अब चलते हैं सीधा हम अंदर। वैसे गाइज जब मैं थोड़ी देर पहले आया था एंड मेरे को यहाँ पे डंक बिटल दिखा था, तो गाइज इसलिए मैंने डिसाइड करा यार चलो अंदर चल के अपना डंक बिटल को टेम करके लाते हैं एंड उसके बाद ईजिली हम फार्मिंग कर लेंगे। तो चलिए गाइज ऑलमोस्ट मैं पहुँचने वाला हूँ जहाँ पे मैंने डंक बिटल देखा था। तो आई थिंक गाइज मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया रास्ता, नहीं नहीं सही जा रहा हूँ, सही जा रहा हूँ। तो चलिए गाइस फटाफट से चलते हैं एंड अपना डंक बीटल को टेम करेंगे एंड उसके बाद अपनी फार्मिंग करना स्टार्ट कर लेंगे। तो गाइस ऑलमोस्ट मैं आर्टिफैक्ट के पास पहुंच चुका हूँ, लिटरली गाइस आर्टिफैक्ट के पास। तो चलिए अब चलते हैं गाइस सीधा अंदर। एंड जो मैंने गाइस डंक बीटल देखा था ना वो यहीं पे देखा था। तो यहाँ पे एरिनोज आ गए। सबसे पहले तो गाइस मेरे को इन एरिनोज को मारना पड़ेगा एंड ये मैं एक्सेस से मार रहा हूँ जो कि सबसे बड़ी गलती है। मेरे पास गाइस हाई लेवल डैमेज की स्वॉर्ड है, मैं उस स्वॉर्ड से नहीं मार रहा हूँ इनको।
अब देख रहा हूँ गाइस मैंने यहाँ पे सबसे बड़ी गलती कर दी है कि मेरा ट्रॉपस लेवल है ना वो गाइस काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया है। आई थिंक मैं सो ना जाऊँ, मेरे को लग रहा है गाइस मैं सो जाऊँगा कुछ ही देर आगे चलने के बाद। तो चलिए गाइस आई थिंक अब नहीं सोऊंगा मैं एंड ऐसे करते हैं अब चलते हैं सीधा। तो यहाँ पे गाइस मैं ऑलमोस्ट पहुँच चुका हूँ। देख सकते हो गाइस मेरे पास अभी spoil meats and smoothing balm है। तो गाइस स्पॉइल मीट और स्मूथिंग बाम को मैं क्या करता हूँ अपने हॉट बार में ले आता हूँ, क्योंकि गाइस इसको टेम करने के लिए हमें स्मूथिंग बाम लग जाए तो दो तीन स्पॉइल मीट में ईजिली टेम हो जाएगा। तो मेरे को जो गाइस यहाँ पे दिखा था इस वाली लोकेशन में मेरे को डंक बीटल दिखा था मेरे को, मैंने सोचा क्यों ना गाइस यहीं पे होगा। एंड यहाँ पे देख सकते हो गाइस जिस चीज़ का मेरे को डर था वही हुआ। एंड यहाँ पे गाइस मेरा ट्रॉपोस लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया। एंड यहाँ पे मैं हो चुका हूँ अनकॉन्शियस। एंड गाइस यहाँ पे एरिनोस एंड बिच्छू जो है वो मेरे को फिनिश कर देंगे। पर गाइस डरने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि मेरे स्लीपिंग बैग्स मैंने अपना केव के अंदर लगा के रखा हुआ है। तो फाइनली भाई लोगों यहाँ पे मैं दोबारा से स्पॉन हो चुका हूँ अपने केव वाले बेस के अंदर। तो गाइज़ यहाँ पे सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, जितना भी अपना लूट है वो उठाएंगे, नहीं लूट को बाद में उठाते हैं। सबसे पहले तो गाइज़ इनको हम मारते हैं, ये अरीनोज और बिच्छू, ये सबसे गंदी चीज़ है गाइज़ इस केव में। तो गाइज़ यहाँ पे मैं सोच रहा था कि मेरे को यहाँ पे जो डंक बीटल है वो ईजिली मिल जाएगा, पर गाइज़ यहाँ पे डंक बीटल तो मिला नहीं। एंड मैंने गाइज़ ऑलमोस्ट पूरी केव सर्च कर दी, मेरे को लिटरली गाइज़ एक भी डंक बैटल नहीं मिला। पर देखो गाइज़ कि यहाँ पे क्या-क्या रिस्क रहते हैं अगर आप आते हो डंक बीटल को टेम करने के लिए बिना बग रिप्लिकेंट और स्टिमुलेंट के। अगर गाइज़ आपके पास स्टिमुलेंट होगा तो आप गाइज जैसे ही आपका ट्रॉपोस लेवल बढ़ता है तो गाइज आप वो एक दो स्टिमुलेंट खा लीजिए। एंड जितने भी वाटर स्किन में गाइज आपका पानी है और साथ के साथ पानी भी पीते रहिए, तो गाइज जितना भी आपका ट्रॉपोस लेवल हाई होएगा तो वो गाइज ईजिली कम हो जाता है। एंड गाइज बग रिप्लिकेंट क्या होता है वो, उससे गाइज आप ईजिली, सही में गाइज ईजिली आप इन जो भी इन्वर्टिब्रेट है उनके पास में जा सकते हो एंड उनको बिना पते लगे गाइज। इसीलिए गाइज जो बग रिप्लिकेंट है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है केव में जाते समय। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइज, मैंने सोचा चलो क्यों ना इस तरफ देख के आ जाते, क्या पता मेरे को यहाँ पे मिल जाए। एंड गाइज यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एरिनोज हैं एंड मेरे पास जो गाइज आर्मर था ना वो ऑलमोस्ट पूरा डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो गाइज डेफिनेटली अब मेरा यहाँ से बचना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। फिर भी गाइज मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ कि मेरे को बस आज तो मेरे को डंक बीटल चाहिए ही, कुछ भी हो जाए। तो मैंने गाइज फटाफट से अपने ऊपर थोड़ा सा आर्मर जैसे इक्विप करा, यहाँ पे गाइज 20 लेवल का बिच्छू आ चुका है।
तो इसको तो गाइज मैंने मार दिया। चलो फटाफट से अपनी इन्वेंटरी में चलते हैं एंड जितना भी गाइज मेरे पास आर्मर है ना, हाइट का आर्मर, वो इक्विप कर लूँगा। तो गाइज जैसे मैं यहाँ पे अपने ऊपर आर्मर इक्विप कर रहा था तो देख दिए गाइज बिच्छू की पूरी फौज आ चुकी है मेरे में अटैक करने के लिए। तो गाइज यहाँ पे सब बचना अब इम्पॉसिबल है। तो गाइज पहले मैं इनको मुक्के से मार रहा था एंड यहाँ पे देखिए गाइज कि क्या होता है अपन के साथ। तो गाइज यहाँ पे जो मेरे ट्रॉपोस लेवल है वो दोबारा से काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुका है। तो भाई अब तो इनसे बचना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल है। तो चलिए गाइज ऐसे करते हैं, दोबारा से अपने स्लीपिंग बैग में स्पॉन होते हैं एंड आके गाइज इनको मारेंगे एंड दोबारा से चलेंगे हम डंक बीटल ढूंढने के लिए। तो ऑलमोस्ट गाइज मैं दोबारा से यहाँ पे स्पॉन हो चुका हूँ एंड बस यार डंक बीटल मिल जाए ना तो इनको मारूंगा सबसे पहले। इन्होंने गाइज मेरा जीना हराम करके रखा है। ये 65 लेवल का है, ये तो सड़ेला मीट खाते हैं। ये सड़ेला मीट खाने के बजाय एक इंसान में अटैक कर रहे हैं। ये बेशरम है गाइस, बहुत ही ज़्यादा बेशरम है। तो गाइस यहाँ पे मेरा ट्रॉपस लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया एंड मैंने गाइस थोड़ा सा वेट करा। तो फाइनली गाइस आई थिंक मैंने उस वाले बिच्छू को मार दिया था, तो बच गया गाइस। यहाँ पे अपन तो बच चुका है। तो जितना भी सामान मेरे इसमें वो मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो यार अगर मेरे को डंक बीटल नहीं मिलता तो गाइस मैं किस तरीके से अपने के लिए फर्टिलाइज़र बना सकता हूँ। आई थिंक फियोमिया, फियोमिया के पोटी से भी गाइस फर्टिलाइज़र बन सकता है। तो चलिए गाइस ऐसे करेंगे, आज अगर हमें फियो डंक बीटल नहीं मिला तो मैं भी गाइस हम नेक्स्ट वीडियो में जो है अपने के लिए फियोमिया टेम करेंगे, क्योंकि मेरे को फार्मिंग करनी है गाइस। फार्मिंग से मेरा काफ़ी ज़्यादा काम हल्का हो जाएगा, क्योंकि गाइस वहाँ पे क्या फ़ायदा होता है मेरे को वहाँ पे सब बेरीज काफ़ी अच्छी अमाउंट में मिल जाएगी एंड जितने भी गाइस मेरे पास फार्मिंग करने वाले डायनोज हैं उनको मैं अनक्लेम करके फिनिश कर दूंगा। इसलिए गाइस क्योंकि फार्मिंग काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाएगी नहीं। यहाँ पे गाइस मैंने ट्राइक पाला हुआ है अपने के लिए, इक्वानाडोन, इक्वानाडोन को तो गाइस काम है एंड जैसे स्टीगो है, स्टीगो को गाइस कुछ काम नहीं है, वो बेरीज कलेक्ट करने में माहिर है। तो गाइस स्टीगो मेरे ने इसलिए रखी हुई है। तो यहाँ पे तो गाइस मेरे को दिखा नहीं एंड यहाँ पे गाइस मैं जाने का सोचा क्योंकि उस वाले डायरेक्शन में तो गाइस मैं ऑलरेडी जा चुका हूँ एंड वहाँ पे गाइस मेरे को डंक बीटल लिटरली एक भी डंक बीटल नहीं दिखा। तो गाइस अब ये मेरे जो लेफ्ट हैंड साइड वाली डायरेक्शन है वो जगह रह चुकी है। तो फटाफट से गाइस इस वाले बिच्छू को मैं मारूंगा एंड उसके बाद गाइस वहाँ पे जाने का ट्राई करेंगे। तो मेरे को तो गाइस मुश्किल लग रहा है कि मैं यहाँ पे बच पाऊंगा, तो फिर भी गाइस ट्राई करते हैं, हम देखते हैं कि बच पाते हैं या नहीं बच पाते। तो गाइस यहाँ पे ऑलमोस्ट मैं बच चुका हूँ एंड यहाँ पे 90 लेवल का गाइस सबसे हार्ड है केव करना। तो यहाँ पे गाइस मेरे को एक भी लिटरली एक भी डंक बीटल नहीं मिला है। अब यार कितने बिच्छू आ रहे हैं ये।
तो ऑलमोस्ट गाइज मैंने एक सबको तो मार दिया है। अब निकलते हैं गाइज दोबारा से हम ढूंढने के लिए। एंड मैं गाइज यहाँ पे जंप कर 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 देखने लगा एंड यहाँ पे मेरा गाइज खोपड़ी बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी है। अब यहाँ पे आ चुके हैं टाइटन बोआ। इनसे बचना गाइज लिटरली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि मेरे पास अभी आर्मर नहीं है। एंड एक बार गाइज इसने मेरे को काटा किया तो डेफिनेटली गाइज मैं मरने वाला। एंड ये साठ लेवल का टाइटन बोआ, तो फाइनली गाइज यहाँ पे साठ लेवल के टाइटन बोआ का भी मैंने ईजिली मार दिया। सौ लेवल का है गाइज ये एरिनो। यार मैं सोच रहा हूँ अब वुल्फ ही टेम करूँगा अपने के लिए, तभी होगा गाइज ये डंक बीटल को ढूंढने वाला मसला सही। तो मेरा गाइज यहाँ पे जो वाटर लेवल था वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गया था, तो मैंने डिसाइड करा कि चलो यार यहाँ पे पानी भी पी लेते हैं। एंड यार ये तो मेरे को आगे बढ़ने ही नहीं दे रहे गाइज, यहाँ पे से क्या करूँ मैं, मर जाऊँ? तो चलो गाइज आई थिंक ऑलमोस्ट मैंने पूरा एरिया क्लियर कर लिया है। एंड यहाँ पे गाइज मेरी हेल्थ जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, तो चलिए गाइज दोबारा से चलते हैं एंड डंक बीटल को ढूंढते हैं। यहाँ पे एरिनोज है तो इनको मारना पड़ेगा दोबारा। ये चालीस लेवल का है गाइज। तो मेरे को गाइज यहाँ पे लगने लगा था कि मेरे को आई थिंक यहाँ पे डंक बीटल मिल जाएगा, पर नहीं मिला, नहीं मिला गाइज, नहीं मिला। तो गाइज यहाँ पे मैं दोबारा से घूम के आ चुका हूँ उसी जगह में जहाँ से मैं इस केव के अंदर एंटर करा था। तो गाइज आई थिंक अभी कोई भी डंक बीटल यहाँ पे स्पॉन नहीं हुआ है, तो इसलिए गाइज मेरे को अभी तक एक भी डंक बीटल नहीं दिखा। तो गाइज आई थिंक यहीं पे छोड़ देते हैं इस लोकेशन को, पर गाइज मैं इस वाले डायरेक्शन में नहीं गया ना अभी तक। तो ऐसे करते हैं गाइज एक बार इस वाली डायरेक्शन में भी जाके चेक करके आते हैं कि यहाँ पे अपन को मिलेगा या नहीं मिलेगा। मुझे तो गाइज यहाँ पे भी मिलना मुश्किल लग रहा है। तो आई थिंक गाइज यहाँ पे भी नहीं है डंक बीटल। तो मेरे ख्याल से तो गाइज यहाँ पे अभी डंक बीटल कोई भी स्पॉन नहीं हुआ है। तो चलिए गाइज आज की वीडियो ऐसे करते हैं यहीं पे एंड करते हैं। जिस चीज़ के लिए हम आए थे गाइज वो लिटरली हमें मिला नहीं। तो गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं गाइज हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye. And next video में गाइज हम अपने के लिए फियोमियो को करने वाले हैं टाइम। तो बाय बाय गाइज, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and have a nice.